Kitab Ki Duniya के आज के मेहमान हैं इंग्लैंड के Hindi विद्वान डॉक्टर Rupert स्नेल, जो हैं तो इंग्लैंड के, लेकिन Hindi जगत को वे सजातीय ही लगते हैं, क्योंकि संभवतः विगत वर्षों में वे Hindi पाठकों के सर्वाधिक निकट के विदेशी Hindi विद्वान हैं। यूँ तो हम उनके अवदान से परिचित हैं, लेकिन फिर भी Kitab Ki Duniya के करोड़ों नए दर्शकों के लिए डॉक्टर Rupert स्नेल के बारे में कुछ जानकारी संक्षेप में। संप्रति वे लंदन विश्वविद्यालय के दक्षिण एशियाई भाषा एवं संस्कृति विभाग, प्राच्य विद्या एवं अफ्रीकी अध्ययन संस्थान के प्रभारी एवं रीडर हैं। School of Oriental and African Studies से ही उन्होंने Hindi की उच्च शिक्षा प्राप्त की। वहीं वे रिसर्च फेलो हुए और वहीं पर वे Hindi के प्रवक्ता और बाद में वरिष्ठ प्रवक्ता हुए। उनकी महत्वपूर्ण प्रकाशित सामग्री है scriptural literature in the Radha Vallabh Sampradaya, Yashpal की कहानी उपदेश का अनुवाद, history versus hagiography in early Hindi literature, the biography of Hit Harivansh, Hit Chaurasi और उसका टीका साहित्य, प्रेमचंद की कहानी रामलीला का अनुवाद, अमृतरे की कहानी नक्सल का अनुवाद, नेमीचंद जैन द्वारा रेणु के उपन्यास मैला आंचल पर लिखी समीक्षा का अनुवाद, ब्रजभाषा काव्य साहित्य और भक्ति शोध आलेख, दक्षिण एशियाई संस्कृति के मूलाधार, हड़प्पाकालीन सभ्यता से गुप्तकालीन सभ्यता तक विषयक लेख, हिंदुत्व मूल अवधारणाएं एवं इतिहास, Hindi साहित्य के प्रारंभिक और आधुनिक काल पर कई शोध लेख, मध्यकालीन कवि बिहारी पर शोध लेख, Hindi शिक्षण और रसखान के कृतित्व पर लेख आदि। इन दिनों Hindi कवि कुंवर नारायण, केदारनाथ सिंह और मंगलेश डबराल की कविताओं के अनुवाद कर रहे हैं।
डॉक्टर स्नेल को त्रिनिदाद में पाँचवें विश्व Hindi सम्मेलन के मौके पर अभिनंदित किया गया। इसके अतिरिक्त लंदन की Hindi समिति और केंद्रीय Hindi संस्थान दिल्ली ने भी उन्हें उनके महत्वपूर्ण योगदान के लिए समादृत किया। डॉक्टर Rupert स्नेल जैसे प्रखर, तेजस्वी और महत्वपूर्ण विद्वान को हमने किताब की दुनिया में आमंत्रित किया। उनसे बातचीत कर रहे हैं पत्रकार, कवि, समीक्षक, अध्यापक डॉक्टर रमेश ऋषिकल्प।
ये सौभाग्य की बात है कि अगर दो भाषाओं का, दो साहित्यों का, चिंतन पद्धतियों का और दो संस्कृतियों का भूमंडलीकरण हो तो निश्चित रूप से पश्चिम और भारत एक दूसरे को पूर्ण कर सकते हैं। बहुत पहले शायद विवेकानंद ने इस बात को अच्छी तरह समझा था और उसकी वैज्ञानिकता को उभारते हुए हमारे सामने ये बात रखी थी कि जहाँ पश्चिम टेक्नोलॉजी के आधार पर भारत को काफ़ी कुछ दे सकता है, वहीं ये बात पूर्णतया वैज्ञानिक है कि भारत भी एक विश्व गुरु के रूप में, आध्यात्मिक चिंतक के रूप में पश्चिम को बहुत कुछ दे सकता है। मैक्स मूलर जैसे विद्वानों ने इस बात को सहर्ष स्वीकार किया था और पहचाना भी था। इसीलिए पश्चिम के साहित्यकार, पश्चिम के वो विद्वान जो Hindi से जुड़े रहे, उसी कड़ी में आज हमारे साथ लंदन यूनिवर्सिटी में पढ़ाने वाले डॉक्टर Rupert स्नेल हमारे साथ हैं। आज हम उनसे इसी विषय पर बातचीत करेंगे। डॉक्टर Rupert स्नेल, सबसे पहले तो मैं आपका भारत में आने के लिए आपका हृदय से स्वागत करता हूँ।
धन्यवाद।
और हम अपनी बातचीत इसी प्रश्न से आरंभ करते हैं कि आखिर क्या कारण है कि आप इंग्लैंड में रहे और रहे क्या आप तो अंग्रेज़ हैं और उसके बावजूद आप Hindi से इतनी शिद्दत के साथ जुड़े हुए हैं।
मेरी रुचि सबसे पहले हिंदुस्तानी संगीत में पैदा हो गई थी और जब मैं स्कूल में था, मैं शायद 16-17 साल का था, तो मैं शास्त्रीय संगीत, हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत को सुनने लगा। मुझे उसको सुनने का मौका मिला। तभी मुझे लगा कि मैं भारतीय संस्कृति के बारे में कुछ और सीखना चाहता हूँ। सच पूछिए तो उस समय मुझे विश्वविद्यालय जाना था फ्रेंच भाषा सीखने के लिए, लेकिन मुझे ऐसा लगा कि मेरी रुचि तो भारतवर्ष में है, तो मैं किसी भारतीय भाषा को क्यों न चुनूं। तभी मैंने Hindi को चुन लिया।
अच्छा, आपने Hindi को चुना और Hindi में भी ख़ास तौर पर आपने मध्यकाल को चुना और मध्यकाल में भी आपने काफ़ी काम मैंने देखा कि रीतिकाल पर किया है। आखिर आपको रीतिकाल में ऐसा क्या लगा भारतीय साहित्य के रीतिकाल में जिस पर आपने अपना ध्यान पूरी तरह मनोयोग से केंद्रित किया?
सबसे ये सबसे पहले ये स्पष्ट कर देना चाहिए कि मुझे कि शुरू में तो मुझे Hindi बिल्कुल नहीं आती थी। आप याद रखिए याद रखिए, शुरू में मुझे क ख ग से शुरू करना पड़ता था। तो जहाँ तक मध्यकालीन साहित्य की बात है, वो बहुत बाद में आया था इस साहित्य को पढ़ना। और पता नहीं क्या बात है, लेकिन मध्यकालीन साहित्य जो है उसमें एक ऐसी बात है जो मेरी मन को आकर्षित करती है, चाहे वो साहित्यिक हो, चाहे वो धर्म से संबंधित बातों को लेकर, लेकिन उसमें एक तत्व है जो मुझे बहुत भारतीय लगता है, जो मुझे बहुत आकर्षित करता है।
अच्छा, मध्यकाल के अंदर भी आपने रीतिकाल के काफ़ी अच्छे कवियों को लिया है जिनका आपने जिनकी कविता का आपने अनुवाद किया है। जैसे बिहारी लाल के काफ़ी दोहे आपने अनुदित किए, रसखान के सवैया और तुलसी और तुलसी के बरवै आपने लिए। यानी कि छंद की वो कविता जिसे प्राय Hindi वाले भी बहुत कम छूते हैं आजकल ख़ास तौर पे आधुनिक युग में, उसको आपने बहुत ही सुंदर ढंग से अनुवाद किया। तो उसके अनुवाद की आपको क्या ज़रूरत पड़ी सारा आधुनिक साहित्य छोड़ के?
जब मैं बिहारी जैसे कवि को पढ़ता हूँ तो मेरे मन में एक स्वाभाविक आनंद आता है। उस आनंद को बांटने के लिए अपने अंग्रेज़ी मित्रों के बीच में लोगों को दिखाना कि मध्यकालीन साहित्य में, Hindi के मध्यकालीन मध्यकालीन साहित्य में क्या-क्या है, इसको आगे बढ़ाने के लिए, इस इन बातों को समझाने के लिए मैं अनुवाद करने की कोशिश करता हूँ। लेकिन मैं मानता हूँ कि वैसे मैं मध्यकाल मध्यकाल में फंस गया हूँ, दुनिया आगे बढ़ रही है और मैं पीछे की तरफ देख रहा हूँ। लेकिन जो मध्यकालीन साहित्य का का तत्व है वो मुझे बहुत अच्छा लगता है।
आप तो आधुनिक साहित्य से भी जुड़े हुए हैं, तो जब हम मध्यकालीन कविता पढ़ते हैं और आधुनिक साहित्य भी पढ़ते हैं तो मध्यकालीन साहित्य भी हमें आनंद देता है और आधुनिक साहित्य भी हमें आनंद देता है, उसमें भी कुछ अच्छी चीज़ें हैं। तो ये आनंद कहीं वो साहित्य बोध तो नहीं है, यानी कि वो लिटरेरी सेंसिबिलिटी को सेटिस्फाई तो नहीं करता है जो इसकी हमें तलाश होती है।
वो तो है, लेकिन आप दोनों को अलग हिस्सों में विभाजित कर रहे हैं। एक तरफ मध्यकालीन साहित्य, दूसरी तरफ आधुनिक साहित्य। जबकि मेरे दिमाग में मुझे ऐसा लगता है कि साहित्य साहित्य ही है और इस तरह का विभाजन, माफ़ कीजिएगा, मेरे मेरी समझ में पूरी तरह से आवश्यक नहीं है। जो साहित्य का सार है उसका समय के साथ किसी तरह का संबंध नहीं है। तो हम चाहे हम कहें कि ये बहुत पुराना हो या आज या कल सुबह का लिखा हुआ हो, हो पिछले हफ्ते की हफ्ते की लिखी हुई कविता, किसी हद तक हम समय को पार करते हुए एक तत्व पाते हैं जो समय से अलग है। शायद मैं अपनी बात को ठीक से नहीं समझा रहा हूँ।
शायद आप कहना चाहते हैं कि कुछ चीज़ें कालातीत होती हैं।
कालातीत हो सकते हैं और काल से जुड़े हुए नहीं हो सकते हैं। जैसे कि बहुत से बातें जो कविता में आती हैं उनका समय से किसी तरह का संबंध नहीं है। जैसे कि प्यार, प्रेम, वो आधुनिक हो या किसी गत पुराने ज़माने का हो, तत्व और अनुभव वही है।
Hindi का जो आधुनिक साहित्य है, जो हमारे पुराने क्लासिक्स हैं, उनके बारे में तो सब जानते ही हैं और उनको पढ़ा भी जाता है इंग्लैंड के अंदर, यूनिवर्सिटीज़ के अंदर। लेकिन जो आज साहित्य लिखा जा रहा है, जो आधुनिक साहित्य है, उसकी क्या स्थिति है इस समय इंग्लैंड में, ख़ासतौर पे यूनिवर्सिटीज़ के अंदर?
ऐसा है कि सिर्फ तीन चार विश्वविद्यालय हैं वहाँ पे जहाँ Hindi पढ़ाई जाती है। तो हमें मानना पड़ेगा कि जहाँ तक साहित्य का प्रश्न है, आधुनिक साहित्य का, तो कुछ कम हो रहा है इस क्षेत्र में। हाँ, जहाँ मैं पढ़ाता हूँ वहाँ हम, हम आधुनिक Hindi साहित्य में कोर्सेज देते हैं और लोग सीखते हैं थोड़ा बहुत। लेकिन जब शुरू में जब विद्यार्थी हमारे पास आते हैं तो उनको Hindi बिल्कुल नहीं आती है, तो ज़ाहिर है कि Hindi साहित्य को समझना उनके लिए थोड़ा मुश्किल है। तो ख ख ख से शुरू करना पड़ता है, जैसे कि मैंने पहले कहा था। तो हाँ, आधुनिक साहित्य में हम ज़्यादातर कहानियाँ ही पढ़ाते हैं जो कि समझने में शायद कम मुश्किल हों, तो वहीं से शुरू करते हैं। और कुछ ऐसे लोग हैं जो इसको जो इसमें बहुत रुचि लेते हैं और फिर बाद में आगे जाके जाकर शोध कार्य करने लगते हैं, लेकिन ऐसे लोग कुछ कम हैं।
अच्छा, आज एक बात बहुत ज़ोर शोर से कही जा रही है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर वो बात है जिसे आप ग्लोबलाइजेशन कहते हैं, Hindi में भूमंडलीकरण।
जी। जी।
तो व्यापार के धरातल पर तो बहुत भूमंडलीकरण की बात की जा रही है, क्या साहित्य, कला और संस्कृति के धरातल पर भी इस तरीके का कुछ हो रहा है पश्चिम की तरफ से कि जिससे कि एक देश की भाषा, एक देश का साहित्य, एक देश की संस्कृति दूसरे देश में जाए और उसका आदान प्रदान हो, यानी कि कला, साहित्य, संस्कृति का भी भूमंडलीकरण हो, क्या इस पर कुछ विचार हो रहा है?
जी हाँ, और मेरे ख्याल से लोग इस बात को लेकर काफ़ी चिंतित हैं कि भूमंडलीकरण का जो नतीजा है वो ये ना हो कि सिर्फ अमेरिकन कल्चर ही सारी दुनिया में फैल जाए, क्योंकि ज़्यादातर यहाँ हिंदुस्तान में भी मैं देखता हूँ कि जो कार्यक्रम टेलीविज़न पर आते हैं ज़्यादातर अमेरिकन कल्चर से बहुत प्रभावित हैं, जैसे कि इंग्लैंड में भी यही स्थिति है। तो शायद इसको आदान प्रदान कहना कठिन होगा, क्योंकि जैसे कि अंग्रेज़ी में कहते हैं ये वन वे ट्रैफिक है कि एक देश का प्रभाव दूसरे देश पर पड़ता है और दूसरे देश का प्रभाव उल्टे तरफ पहले देश की की तरफ नहीं जाता है।
जबकि भूमंडलीकरण में होना ये चाहिए कि जो दूसरे विकास कर रहे देश हैं उनकी भाषा और उनका साहित्य भी पश्चिम की तरफ जाए और उसको पूरी तवज्जो भी दी जाए।
जी। हाँ हाँ, लेकिन जैसे कि आपने कहा इसको Hindi में भूमंडलीकरण कहते हैं, लेकिन ये शब्द भी अंग्रेज़ी शब्द का अनुवाद है। तो हम इसमें भी हम देख सक देख सकते हैं कि अंग्रेज़ी विचारधारा का असर यहाँ Hindi भाषा पर पड़ रहा है। यह मैं नहीं कहता कि ये बुरी बात है, लेकिन हमें मानना है कि ये जो ग्लोबलाइजेशन है उसके कुछ असर होते हैं दुनिया में, और हमें मानना पड़ेगा कि ये मे, मेरे अपने विचार में उसका परिणाम हमेशा अच्छा नहीं होता। कि भारत की जो खासियत है, भारतवर्ष की जो सांस्कृतिक विशेषता है, वो कभी-कभी मुझे लगता है कि उसका महत्व कुछ कम हो जाता है अगर इस देश में दूसरे देशों का असर बहुत अधिक हो।
भूमंडलीकरण का मूल मकसद जो है वो पहली बात तो एक तरफा है, दूसरी बात यह है कि वो व्यावसायिक अधिक है, वो कला और संस्कृति के मूल्यों से जुड़ा हुआ नहीं है।
जी। जी। जी हाँ, बिल्कुल। जी हाँ,
क्या आप ये कहना चाहते हैं?
मैं यही कहना चाहता हूँ, लेकिन वैसे हम मैं ये भी मानता हूँ कि भारतवर्ष की कला और किसी हद तक उसका साहित्य भी सारी दुनिया में आ, इसका असर होता है। लोग बहुत आनंद से हिंदुस्तानी संगीत को सुनते हैं, बहुत मज़े से हिंदुस्तानी खाना खाते हैं। यहाँ तक कि कुछ लोग जो पश्चिम में रहते हैं हिंदुस्तानी पोशाक को अपना लिया है। लेकिन ये सारी बातें सीमित हैं और उस तरह का पूरा असर नहीं हो पाता है जो कि अमेरिका से सारी दुनिया में होती है, होता है।
लगातार साहित्य की किताबें में जनता की रुचि कम होती जा रही है, ख़ासतौर पे जब से टेक्नोलॉजी आई है तो टेक्नोलॉजी के ऐसे बहुत से उपादान हमारे पास आ गए हैं कि अब आम आदमी, आम जनता उसमें अधिक रुचि ले रही है और धीरे-धीरे साहित्य की ओर प्रवृत्ति कम हो रही है। क्या ये बात सत्य है, ख़ासतौर पे पश्चिम के संदर्भ में?
पश्चिम के संदर्भ में बिल्कुल सच नहीं है। जहाँ तक मुझे, जहाँ तक मेरा ख्याल है, किताबों की बिक्री बहुत हो रही है और पहले से ज़्यादा लोग पढ़ रहे हैं, चाहे उपन्यास हो चाहे कविता हो। और शायद टेलीविज़न की वजह से लोग इतना नहीं पढ़ते हैं जितना कि पढ़ सकते। लेकिन मैं ये कभी नहीं मानूँगा कि पश्चिम के देशों में किताबों कम पढ़ी जा रही हैं।
पश्चिम में इंग्लिश इंडियन राइटर अपनी एक किताब मार्केट में देता है तो काफ़ी चर्चा उस पर होती है।
जी हाँ।
होती वो भारत के बारे में है, उसका प्लॉट, उसकी कथावस्तु, उसका पूरा का पूरा सिनेरियो, दृश्यबोध पूरा का पूरा भारतीय होता, लेकिन वो अंग्रेज़ी भाषा में होती है तो बड़ी सेलेबल होती है, बहुत बिक्री होती है, बहुत चर्चा होती है, काफ़ी बड़े-बड़े अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार भी उसे प्राप्त होते हैं।
जी। जी। हम्म।
लेकिन जब एक वास्तविक, सच्चे और जड़, अपने जड़ों से जड़ी हुई कोई कृति अपनी भाषा में आकर के पश्चिम में जाती है तो उस पर चर्चा क्यों नहीं होती, उसको नज़रअंदाज क्यों कर दिया जाता है?
इसके लिए शायद दो कारण हो सकते हैं। पहला कारण ये है कि जो मौलिक कृति किसी एक भाषा में लिखी जाती है, वो उसी भाषा के पाठकों के लिए लिखी जाती है और उनके सोच, उनका सोचने का ढंग इसमें प्रतिबिंबित होता है। उसका अनुवाद करना बहुत मुश्किल है। और दूसरा कारण यही है कि Hindi से कम से कम अगर हम Hindi की बात कर रहे हैं तो Hindi किताबों का सही अनुवाद अंग्रेज़ी में बहुत कम हो पाया है अभी तक, और कुछ ही ऐसी किताबें हैं जिनका अंग्रेज़ी अनुवाद सफल हुए हों।
मैं बार-बार सोचता हूँ कि क्या वो समय आ गया है जब अब भारत पश्चिम को कुछ दे सकता है, और अगर दे सकता है तो क्या?
ये आप एक किसी विदेशी से पूछ रहे हैं ये सवाल?
जाहिर है, आप ही से पूछ रहा हूँ मैं,
<laughs> आ, क्योंकि
और अगर नहीं भी दे सकता तो भी बताइए।
नहीं, भारत तो बहुत कुछ दे सकता है और कब से भारत दुनिया को बहुत कुछ दे रहा है। मुझे तो जो दिया गया है भारत से, इतना ज़्यादा है कि मैं इसका वर्णन नहीं कर सकता हूँ कि जो Hindi भाषा में जो मेरी रुचि है, मेरा, मेरे जीवन का एक अंग बन गया है। और भारत की परंपराएं जो हैं, चाहे धार्मिक हों, चाहे कला के क्षेत्र के हों, वे दुनिया को बहुत कुछ दे सकते हैं।
अच्छा, आपको लग रहा है कि अब भारत और पश्चिम में धीरे धीरे धर्म का प्रभाव कम हो रहा है?
जी हाँ, बिल्कुल। पश्चिम में एक अरसे से धर्म का महत्व कम हो रहा है। हालांकि हाल में शायद पिछले 10-15 साल में हमने देखा है कि उल्टे तरफ उल्टी तरफ जाने लगे हैं लगा है, विशेष रूप से अमेरिका में।
उल्टी तरफ माने?
मतलब कि धर्म का महत्व फिर से स्थापित हो जा रहा है।
हम्म हम्म।
जबकि भारत भारत के बारे में कहना मुश्किल है, क्योंकि यहाँ धर्म और राजनीति का जो संबंध है वो इतना जटिल हो गया है कि ये कहना मुश्किल है कि ये धर्म है और ये राजनीति है। और ये इस सारे क्षेत्र में जाना मेरे लिए बहुत कठिन लगता है।
मैं मानता हूँ कि हर देश में दो दो धाराएं लगातार बहती हैं। एक उस देश की जनता होती है, एक उस देश का सत्ता पक्ष होता है। तो ख़ास तौर पे इंग्लैंड की जो जनता है वो भारत की कला और संस्कृति और धर्म के बारे में क्या सोचती है?
भारत में बहुत से ऐसे लोग हैं जो भारत इंग्लैंड में बहुत से ऐसे लोग हैं जो भारत से काफ़ी प्रभावित हुए हैं, लेकिन ज़्यादातर लोग तो सच पूछिए तो हिंदुस्तान के बारे में, भारत के बारे में बहुत कुछ नहीं जानते। क्योंकि हालांकि ब्रिटेन का राज्य हुआ है हिंदुस्तान पर, फिर भी वो ऐतिहासिक संबंध कुछ ढीला हो गया है, बहुत ख़त्म हो गया है पूरी तरह से। तो आजकल जब अगर आप किसी आम अंग्रेज़ से पूछेंगे कि आप भारत के बारे में सोचते हैं, तो उनका जवाब होगा शायद कि हाँ, मुझे भारतीय खाना, हिंदुस्तानी खाना बहुत पसंद है, या हिंदुस्तान में बहुत से लोग क्रिकेट बहुत अच्छी तरह से खेलते हैं, इस तरह से। और भारतवर्ष के बारे में जो जानकारी है इंग्लैंड में वो कुछ कम हो गई है पिछले शायद 30-40 साल में।
तो क्या ये टेक्नोलॉजी इस बारे में कुछ मदद कर सकती है कि जो भारतीय साहित्य है, भारतीय लेखन है और ख़ासतौर पे जो भारतीय जीवन पद्धति है, लाइफस्टाइल है, वो पश्चिम तक पहुंच सके?
जी हाँ, मेरे ख्याल से नई टेक्नोलॉजी के द्वारा लोग काफ़ी कुछ सीख सकते हैं, जैसे कि इंटरनेट का विकास हो रहा है, तो उसके माध्यम से हर एक देश के लोग हर दूसरे देश के बारे में बहुत कुछ सीख सकते हैं। और मैंने देखा है कि चूँकि भारतवर्ष कंप्यूटर की दुनिया में काफ़ी आगे है और इस तरह का काम बहुत चल रहा है इस भारतवर्ष में, तो भारतवर्ष के बारे में सीखने के साधन असीमित हैं।
आपने राधा वल्लभ संप्रदाय पर काम किया है और ब्रज भाषा के साहित्य पर भी आपने काफ़ी काम किया है, तो आपका उस तरीके से क्या कंट्रीब्यूशन है ब्रजभाषा साहित्य के लिए, और ब्रजभाषा पर आपने जो काम किया है वो क्या, उसका स्वरूप क्या है?
जी। आ, पहला काम जो मैंने किया था वो राधा वल्लभ राधा वल्लभ संप्रदाय के साहित्य पर था और वो मैंने पीएचडी थीसिस के रूप में किया था जो कि बाद में प्रकाशित हुआ था। लेकिन आजकल जो काम मैं कर रहा हूँ या कहना चाहिए करने की कोशिश कर रहा हूँ वो है अनुवाद, और वो मैं साहित्यिक अनुवाद कहना पसंद करूँगा, क्योंकि मैं, जैसे कि आपने कहा था पहले कि मैं बिहारी सतसई पर काम कर रहा हूँ और उसका पद्य में अनुवाद करना ये मेरा प्रयास है। तो मैं पश्चिम के पाठकों को, अंग्रेज़ अंग्रेज़ी भाषा के पाठकों को किसी हद तक मैं दिखाना चाहता हूँ कि देखिए ये कविता है ब्रजभाषा में जिसकी अपनी अप, जिसकी अपनी सुंदरता होती है, जिसका अपना महत्व है। और चूँकि ये देश और काल दोनों अर्थों में आधुनिक ब्रिटेन से बहुत दूर है, इसलिए इसका अनुवाद करना मेरे मेरे लिए एक रोचक काम बन जाता है।
तो बिहारी लाल आज के संदर्भ में कैसे प्रासंगिक होते हैं आपके लिए, जब आप बिहारी पर जब आप बिहारी पर काम करते हैं?
फिर से आप हाँ आप जी हाँ, मैं यह नहीं मैं ये, यह दावा नहीं करता हूँ कि ये प्रासंगिक हो, आ, लेकिन अगर हृदय को छू छू ले तो उसका अपना
अच्छा, मतलब आप आप प्रासंगिकता में विश्वास नहीं करते हैं उस ढंग से?
उस ढंग से नहीं
हम्म।
कि कविता अपने में एक अलग चीज़ है, उसका उसकी अपनी शक्ति होती है। ये ज़रूरी नहीं कि ये आलू के भाव से संबंध रखे। हाँ? ये अपने में एक अलग चीज़ है जो कि एक साहित्यिक दुनिया में आ, रहती है।
अच्छा, हम चाहेंगे कि आपने कुछ अनुवाद किए हैं, हमें कम से कम दो अनुवाद आप पहले Hindi में और फिर उसका अंग्रेजी में अनुवाद करके थोड़ा सुनाएं, जो भी आपको पसंद हो।
जी जी। ये बिहारी का एक दोहा है।
जी,
दीप उजेरे हूँ पतही हरत वसन व्रति काज, रही लपटी छवि की छटनु नैको छुटी न लाज। तो उसका इसका अनुवाद मैंने इन शब्दों में किया है अंग्रेजी में। Her raiment was removed by husband's hand, yet modesty maintained its slender life. For even in the lamp's revealing glow, her body's luster clothed this lovely wife.
बहुत सुंदर।
एक दूसरा,
हाँ, और और एक।
कैवा आवत यही गली रहूं चलाए चलायन।
ये किसका है? बिहारी?
ये बिहारी का।
बिहारी।
कैवा आवत यही गली रहूं चलाई चलायन, दर्शन की साधें रहे सूधे रहें न नैन। अंग्रेजी में, Many a time he walks this way, but though I try to look at him, my eyes, too prim, will not obey. My longings in its prime.
Good. एक और, एक और।
ये बिहा, ये भी बिहारी का एक दोहा है। मिली चली चली मिली चलत आंगन अथयो भानु, भयो मुहूर्त भोर को पौरही प्रथम मिलानु। और इसका अनुवाद मैं अंग्रेजी में बहुत खुले खुले ढंग से किया है।
हम्म, हम्म, हम्म,
इसका एक असर शायद कुछ दूसरे ढंग का हो जाता है, पता नहीं आप मानेंगे कि यह अनुवाद है कि नहीं।
हम्म, हम्म।
Adieu, adieu, not yet, adieu, with heart a heaving, a dew-dawned courtyard saw the lover leaving. By then the setting sun announced it's late, and first day's journey ended at the gate.
बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर Rupert Snell आपका, आप हमारे साथ आए और एक बहुत ही लंबे व्यापक फलक पर आपने हमारे साथ बातचीत की।
धन्यवाद।